नमस्कार साथियों, आपके अपने चैनल Creating Mathematicians में आपका स्वागत है। साथियों, आज के लेक्चर में हम linear algebra में मैट्रिक्स ऑफ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन और rank nullity आदि के बारे में डिस्कस करेंगे। Linear algebra का आज दूसरा लेक्चर है। यदि आपने पहला लेक्चर नहीं देखा है तो उसे अवश्य देखें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले यहाँ पे कुछ क्वेश्चन जो हैं मैं मैट्रिक्स ऑफ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन इसके ऊपर बता रहा हूं, आप इसको समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, देखिए यहाँ पे T जो है वो एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है आर क्यूब से आर स्क्वायर पर, defined by T X Y Z equal to X plus Y, Y minus Z. तो अब हमको एक मैट्रिक्स T निकालनी है with respect to the ordered basis this and this. आप जानते होंगे कि यहाँ पर देखिए ये थ्री डायमेंशनल है वेक्टर स्पेस और ये वेक्टर स्पेस जो है वो टू डायमेंशनल है। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जो होता है वो एक वेक्टर स्पेस से दूसरे वेक्टर स्पेस पे होता है, जैसे कि u से v। तो यहाँ पे ये दोनों ही वेक्टर स्पेस है, ये हमारा डोमेन है और ये कोडोमेन है। सिंपली ऐसे ही जैसे कि इंटरमीडिएट में आपने एफ एक्स टू वाई पढ़ा है, यहाँ पे सेम वैसे ही यहाँ पर होता है ये। तो इसमें ये जो बेसिस दिए गए हैं ये इधर पहले वाला जो वेक्टर स्पेस है इसके हैं, और ये जो बेसिस दिए गए हैं वो इस बाद वाले वेक्टर स्पेस के हैं। देखिए ये आर टू है तो यहाँ पे टू डायमेंशन यहाँ पर इसके बेसिस है, ये आर थ्री है तो इसकी डायमेंशन थ्री है तो इसके थ्री डायमेंशन बेसिस हैं। अब हमें इन्हीं बेसिस के रिस्पेक्ट में मैट्रिक्स निकालनी है। तो पूरा एक प्रोसेस होता है मेथड, उसको आप समझिएगा। सबसे पहले हमको ये जो रूल दिया गया है ट्रांसफॉर्मेशन का, इसकी हेल्प से हम यहाँ पे ये जो आर क्यूब के बेसिस हैं इनकी इमेज निकालेंगे। तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे टी, सबसे पहले हमने यहाँ पर ये वन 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 ये निकालेंगे, ऐसे ही ये T one minus one zero इस रूल की हेल्प से टी जीरो वन जीरो। अब हम इसके लिए यहाँ पर रख देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये वन प्लस वन फिर one minus one, X Y Z की वैल्यू जो है वो हम यहाँ पर रख देते हैं, यहाँ पे वन वन वन। तो इस तरीके से हमको ये वैल्यू मिल जाएगी इसकी टू कॉमा जीरो। अब वन माइनस वन जीरो इसकी ऐसे ही हम रख देंगे यहाँ पे, तो ये one minus one minus one minus zero equal to ये जीरो माइनस वन आ जाएगी। ऐसे ही हम यहाँ पर अब जीरो वन जीरो इसी में रख देंगे तो हमको मिल जाएगा यहाँ पे ये zero plus one one minus zero equal to one comma one. तो इस तरीके से यहाँ पे ये जो हमारे इसके ऑर्डर्ड बेसिस दिए गए हैं उनकी हमने इस रूल की हेल्प से जो है इमेज निकालनी है। अब हमें करना क्या है, इन ऑर्डर्ड बेसिस का क्या यूज है, इनका तो आप काम समझ चुके होंगे। अब हमें इन ऑर्डर्ड बेसिस का लीनियर कॉम्बिनेशन बनाना है और इनकी जो इमेज आई है उनके बराबर उसको रखना है। तो इन दोनों का जब हम लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो हम जैसे अल्फा बीटा या ए वन ए टू जो है स्केलर्स मानेंगे, तो उन स्केलर्स की वैल्यू हमको निकालनी होगी और उन्हीं स्केलर से हम मैट्रिक्स बनाएंगे, जैसा कि यहाँ पर मैट्रिक्स आपको दिख रही है। तो अब क्या वर्किंग है आगे की, इसको देखिए। सबसे पहले हम यहाँ पर इस टू कॉमा जीरो को रख लेते हैं इसके लीनियर कॉम्बिनेशन के बराबर, ऐसे ही फिर इसको हम रखेंगे इसके लीनियर कॉम्बिनेशन के बराबर, ऐसे ही इसको रखेंगे। पूरा प्रोसेस है देखिए। तो इसका लीनियर कॉम्बिनेशन हम बनाते हैं, हम मान लेते हैं कि ए वन और ए टू इसके जो हैं वो स्केलर्स हैं, तो A one one comma one plus A two one comma zero ये हो जाएगा यहाँ पर। अब ऐसे ही हम यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये आप पिछले वीडियो में देख चुके हैं। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये A one plus A two comma A one आ जाएगा। अब हम इसको इक्वलाइज कर देते हैं, तो यहाँ पे A one plus A two जो है वो हमें मिल जाएगा टू के बराबर और ए वन जो है वो जीरो के बराबर मिल जाएगा। पहले ए वन बराबर हम जीरो रख लेते हैं, फिर A one plus A two बराबर टू है तो इससे हमको ए टू बराबर टू मिल जाएगा। अब ये काम हमने इस इमेज के लिए किया, सेम अब इन दोनों इमेज के लिए करेंगे। तो इस इमेज के लिए अब हम आते हैं यहाँ पे करते हैं ये जीरो कॉमा माइनस वन, इसको हम बराबर रखेंगे। अब फिर से इनका एक लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे, तो अब हम बी वन बी टू ले लेते हैं। यहाँ पे बी वन इसका हम बना रहे हैं one comma one plus B two one comma zero. तो आप समझ पा रहे होंगे कि हमें इनका लीनियर कॉम्बिनेशन बनाना है और उनको इन इमेजेस के बराबर रखना है। उससे हमको जो स्केलर्स मिलेंगे उनकी वैल्यू निकालनी है और उन वैल्यूज से हमको एक मैट्रिक्स बनानी है। तो अब देखिए क्या होगा यहाँ पे, ये हमारा हो जाएगा B one plus B two comma B one. अब हम इसको जब इक्वेट करेंगे तो बी वन इक्वल टू पहले हम लिख लेते हैं, चलिए यहाँ पर माइनस वन और B one plus B two बराबर जो है वो हमारा जीरो होगा, इससे हमको मिल जाएगा B two equal to one. अब यही काम हम इस इमेज के साथ भी करेंगे। तो यहां पर देखिए ये one comma one equal to, अब हम फिर से इसका लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे, सी वन सी टू अब हम ले लेते हैं, C one one comma one plus C two one comma zero, तो इससे हमको मिल जाएगा ये C one plus C two comma C one. अब ऐसे ही हम यहाँ पे फिर से इसको सॉल्व कर लेंगे, C one equal to one आ जाएगा और C two equal to zero आ जाएगा।
तो फाइनली हमको अब यहाँ पर इन स्केलर्स की वैल्यू मिल गई। अब देखिए हमें जो मैट्रिक्स बनानी है, रिक्वायर्ड मैट्रिक्स जो भी है वो किस ऑर्डर की होगी और कैसे बनेगी, इस पे आपको ध्यान देना है। तो रिक्वायर्ड मैट्रिक्स जो होगी उसके लिए आप इस बात पे ध्यान दें कि जैसे यहाँ पे आर थ्री से are to, ये है हमारा यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन। आर थ्री से देखिए टी आर थ्री से are to, ये ट्रांसफॉर्मेशन हमको दिया गया है। तो इस और इस क्रम की बनेगी, मतलब टू इंटू थ्री ऑर्डर की बनेगी। उल्टा काम होगा यहाँ पे, ये आप विशेष ध्यान दीजिएगा। तो टू इंटू थ्री की जब हम यहाँ पे मैट्रिक्स बनाएंगे और उसमें फिर यहाँ पर हमको जो पहले वाले इमेज से मिले हैं, देखिए जो स्केलर्स मिले हैं वो ले लेंगे, मतलब कि ए वन ए टू, फिर दूसरे वाले से ये बी वन बी टू और फिर ये सी वन सी टू। अब हम इनकी वैल्यू रख देंगे तो ए वन ए टू की वैल्यू आ जाएगी हमारी zero two, B one B two की वैल्यू रख दी minus one one, C one C two की वैल्यू रख दी वन और जीरो। तो इस तरीके से हमको रिक्वायर्ड मैट्रिक्स मिल जाएगी। मैं आपको एक बात और बता दूं, कहीं-कहीं मेथड में यह करा जाता है कि इनको रो वाइज लिखते हैं और उसके बाद उसका ट्रांसपोज लेते हैं तो ये आता है। मैंने सीधे इसको कॉलम वाइज लिख दिया है, ट्रांसपोज लेने की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है। अगर आप कहीं ट्रांसपोज वाला सिस्टम पढ़ें तो आप समझ लीजिएगा कि वो भी सही है, ये भी सही है। इसमें मैंने सीधे यहाँ पर इनको जो है वो कॉलम में कर दिया है, रो में लिख के फिर उसका ट्रांसपोज लें फिर ये आए तो वो सब मैंने यहाँ पर नहीं किया है। तो इस तरीके से इसका ऑप्शन ए जो है वो हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैंने यहाँ पर मैट्रिक्स ऑफ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के चार क्वेश्चन रखे हैं और हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ नई बात, अलग बात आई है, तो उनको आप समझिएगा, बाकी करने का प्रोसेस वही होगा। तो find the matrix of the linear transformation T R cube से आर स्क्वायर गिवन that, यहाँ पर वही रूल दिया गया है, relative to the basis one zero one one. अब ये पूरा क्वेश्चन हो गया आपके सामने। अब आप ये चीज देखिए कि यहाँ पर ये जो बेसिस हमको दिए गए हैं, इधर इसके तो दिए गए हैं कोडोमेन के, बट डोमेन के बेसिस नहीं दिए गए हैं। पिछले क्वेश्चन में आपने देखा कि इसके भी बेसिस दिए गए थे तीन थर्ड ऑर्डर के डायमेंशन के, और इसके दो दिए गए थे टू डायमेंशन के। तो इसके तो दिए गए हैं यहाँ पे, बट इसके नहीं दिए गए हैं। तो अगर नहीं दिए गए हैं डोमेन के तो हम स्टैंडर्ड बेसिस लेंगे थ्री डायमेंशन के, और थ्री डायमेंशन के स्टैंडर्ड बेसिस जो हैं वो one zero zero, zero one zero और जीरो जीरो वन है। अगर ये टू डायमेंशन होता और इसके ना दिए गए होते तो उसका वन जीरो जीरो वन है। ये बात आप बस ध्यान रखें, यही एक नई बात है। तो अब अगर हमको नहीं गिवन है तो हमने स्टैंडर्ड बेसिस ले लिए, तो इसके हमको बेसिस ये हो गए और बाकी इसके हमको गिवन है।
बाकी अब ये पूरा का पूरा क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन जैसा ही हो जाएगा, तो मैंने इसको सॉल्व कर दिया है। देखिए आप यहाँ पे अब हम इनकी इमेज निकालेंगे, ये जो हमने स्टैंडर्ड बेसिस लिए हैं तो इनकी इमेज इस यहाँ पे जो हमको दिया गया है ट्रांसफॉर्मेशन का रूल, इसकी हेल्प से निकालेंगे। एक्स वाई जेड की जगह वन जीरो जीरो रखेंगे तो ये वन वन आ जाएगा। अब जीरो वन जीरो रखेंगे तो इस तरह से ये तीन इमेज हमको मिल जाएंगी। अब हम यहाँ पर ये जो हमको इस वाले वेक्टर स्पेस के जो बेसिस दिए गए हैं इनके लीनियर कॉम्बिनेशन बनाने हैं और उनको एक एक करके इन इमेज के बराबर रखना है। तो देखिए इनका और इनका ये लीनियर कॉम्बिनेशन हमने बनाया, ए वन ए टू दो स्केलर लेके उसको बराबर इस पहली इमेज के रख दिया गया। अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो A one plus A two और ए टू इस तरह से आ जाएगा ये, तो ए टू इधर इससे कंपेयर करेंगे तो A two equal to one लिख लेंगे, फिर A one plus A two equal to one है, इससे हमको A one equal to zero मिल जाएगा। अब हमने फिर से इसके यहाँ पे लीनियर कॉम्बिनेशन इसका बनाया और उसको हमने बराबर रख दिया वन जीरो के, तो सेम वही वर्किंग की। अब आप ये वर्किंग तो समझ चुके ही होंगे, तो इससे अब हमने A one A two B one B two C one C two की वैल्यू निकाल ली और उससे अब रिक्वायर्ड मैट्रिक्स लिखी। फिर से ये बात ध्यान रखिएगा कि ये जो स्केलर्स लिए हैं हमने पहले वाले लीनियर कॉम्बिनेशन के जो हमको स्केलर्स मिले हैं उनको हमें कॉलम वाइज रखना है इस तरीके से। तो ये देखिए जीरो वन रख दिया, फिर बी वन बी टू की वैल्यू वन जीरो रख दी यहाँ पे, और सी वन सी टू की वैल्यू माइनस वन और वन रख दी। तो इस तरीके से हमको रिक्वायर्ड मैट्रिक्स मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या अलग है इसको आप देखिएगा। Let T with a linear operator on R square लिखा है यहाँ पर, यानी कि लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जो हमको गिवन है वो टी आर स्क्वायर से आर स्क्वायर है, तो ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, यानी कि इसका डोमेन कोडोमेन दोनों ही आर स्क्वायर है। बाकी एक वैसे ही हमको यहाँ पर रूल दिया गया है ट्रांसफॉर्मेशन का, find the matrix of T relative to the basis this. अब यहाँ पर ये बेसिस दिए गए हैं, तो देखिए ये दोनों तरफ यहाँ पर आर स्क्वायर आर स्क्वायर है, तो ये बेसिस जो है वो दोनों के माने जाएंगे, इसके भी और इसके भी। तो यहाँ पे अब अलग अलग नहीं दिए जाएंगे, जैसे पिछले दोनों क्वेश्चन में आपने देखा कि यहाँ पर आर क्यूब था और यहाँ पर आर स्क्वायर था, तो इसके तो दिए ही गए थे और इसके पहले क्वेश्चन में दिए गए थे और दूसरे में नहीं दिए गए थे, तो हमने स्टैंडर्ड बेसिस ले लिए थे। बट यहाँ पर जो बेसिस दिए गए हैं वो एक ही बार दिए गए हैं, तो दोनों के यही लिए जाएंगे, बस ये नई बात होगी। तो अब हम करेंगे क्या कि इसके भी बेसिस यही और इसके भी बेसिस यही हो गए। तो अब हम सबसे पहले जैसे ये जो हमारा डोमेन होता है इनके जो बेसिस होते हैं उनकी इमेज निकालते हैं, तो इनके बेसिस यही हैं हमारे, इनकी इमेज निकालेंगे मतलब टी वन वन और टी माइनस वन जीरो ये हम निकालेंगे। ये वन वन हम एक्स वाई की जगह वन वन इसमें रख देंगे तो ये टू थ्री आ जाएगा। फिर हम यहाँ पे एक्स वाई की जगह माइनस वन और जीरो इसमें रख देंगे तो ये माइनस फोर टू आ जाएगा। तो अब ये हमको दो इमेज मिल गई इन बेसिस की। अब हम इन बेसिस की जो भी इमेज आई हैं उनको बराबर रखेंगे, दोबारा फिर से इन्हीं बेसिस को लेंगे क्योंकि सेम है, इस बात को आप ध्यान रखिए। इनका लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे, देखिए ये ए वन इंटू इतना और प्लस ए टू इंटू इतना, ये ये ले लिया, इसको सॉल्व करके ए वन ए टू की वैल्यू निकाल ली। अब हम करेंगे क्या, ये दूसरी इमेज लेंगे, इसको बराबर हम फिर से इनका एक नया लीनियर बनाएंगे कॉम्बिनेशन, उसके बराबर रखेंगे, सेम वही प्रोसेस अप्लाई करके B one B two value निकाल लेंगे। तो अब हमको यहाँ पर केवल चार ये स्केलर मिलेंगे और ये टू इंटू टू की मिलेगी। आप एक बार ऑर्डर फिर से ध्यान दीजिए, मैंने बताया था कि इसका ऑर्डर इंटू इसका ऑर्डर, मतलब इसकी डायमेंशन, सॉरी टू डायमेंशन है और इसकी डायमेंशन टू है, तो ये टू इंटू टू की हमको यहाँ पर मैट्रिक्स मिलेगी। तो A one A two column wise ले लिया, बी वन बी टू, अब हमने इनकी वैल्यू रख दी, तो इस तरीके से ये आंसर हमारा आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, अब इसमें क्या अलग है इसको आप देखिएगा। The matrix representation of the linear transformation R square से आर क्यूब, ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, डिफाइंड बाई दिस, हमको ये एक रूल दिया गया है with respect to standard basis. अब हमें ना यहाँ के बेसिस दिए गए हैं ना यहाँ के बेसिस दिए गए हैं, तो अब हम यानी कि दोनों तरफ स्टैंडर्ड बेसिस लेंगे। तो इधर देखिए ये are to है, मतलब कि सेकंड डायमेंशन टू डायमेंशन है, तो हम स्टैंडर्ड बेसिस लेंगे वन जीरो जीरो वन। तो ये जो हमारे स्टैंडर्ड बेसिस हैं वो इस are to के हैं, आर स्क्वायर के मतलब, और इधर ये आर क्यूब जो है इसके स्टैंडर्ड बेसिस ये हम लेंगे, थ्री डायमेंशन लेंगे। तो दोनों तरफ अब हमको स्टैंडर्ड बेसिस लेने पड़ रहे हैं। तो एक तो ये बात नहीं हो गई, बाकी अब आगे क्या नया मिलेगा आपको इस क्वेश्चन में वो देखिएगा यहाँ पर। अब हम करते क्या हैं कि ये जो हमारा डोमेन है इसके जो बेसिस हैं उनकी इमेज निकालते हैं। तो यहाँ पर इसके जो बेसिस हैं ये इनकी इमेज निकालेंगे इस रूल से। तो यहाँ पर देखिए टी एक्स वाई, इसमें हम वन जीरो रख देंगे तो टी वन जीरो इसकी इमेज मिलेगी, एक्स की जगह वन वाई की जगह जीरो रख देंगे तो देखिए यहाँ पे थ्री टू फाइव ये मिल जाएगा, वाई की जगह जीरो ये आ जाएगी। अब टी जीरो वन इसकी इमेज निकालेंगे जब हम तो minus one four minus six आ जाएगी, वाई की जगह बस हम यहाँ पर वन रखेंगे और एक्स की जगह जीरो रख देंगे। तो अब हमको ये जो हमारा आर स्क्वायर ये डोमेन जो है इसके बेसिस की इमेज मिल गई। अब हमें आगे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस जो हमको ये इमेज मिली है इन्हीं से हम यहाँ पर मैट्रिक्स बना देंगे कॉलम वाइज, ये three two five minus one four minus six, ये हमारा आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पर नया क्या हुआ ये आप समझ गए होंगे कि जो इमेज आई है सीधे उन्हीं से हम मैट्रिक्स बना देंगे। आगे की वर्किंग हमको करने की जरूरत ही नहीं है, बट मैंने ये आपको करके दिखाई है कि ऐसा हुआ कैसे। ये चीज समझने के लिए आप देखिए कि अगर आप आगे की वर्किंग करेंगे तो जो A one A two A three की वैल्यू है वो यही आ जाएंगी जो हमारी इमेज है, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पर दोनों तरफ स्टैंडर्ड बेसिस ली गई हैं। अगर दोनों तरफ स्टैंडर्ड बेसिस हैं तो जो इमेज होंगी उन्हीं से सीधे हमको यहाँ पे मैट्रिक्स प्राप्त हो जाएगी। अब देखिए, मान लीजिए आप वर्किंग करते हैं तो इनके जो भी तीन वेक्टर हैं यहाँ पर देखिए इसके बेसिस में इसका लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो ए वन इंटू इतना, ए टू इंटू इतना, ए थ्री इंटू इतना, आप ये लिखेंगे बराबर इस पहली वाली इमेज के लिखेंगे। तो अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पे ये A one comma A two comma A three आएगा, और फिर जब इसको, इसको आप कंपेयर करेंगे तो A one equal to three, A two equal to two और A three equal to five आ जाएगा। तो सीधे यही इमेज ही आ जाएगी। तो हमको वर्किंग करने की जरूरत ही नहीं होती है। सेम ऐसे ही अब अगर मैं यहाँ पे मान लीजिए इसका भी वर्किंग करें कि इसको जो है वो हम इसके लीनियर कॉम्बिनेशन के टर्म लिखें, वो मैंने करके नहीं दिखाया है, वो भी आप चाहे करके चेक कर लीजिएगा। B one B two B three लेंगे हम यहाँ पे, तो जब हम B one B two B three की वैल्यू निकालेंगे तो हमको यही की यही मिल जाएगी। तो हमको ये सब काम करने की जरूरत ही नहीं है, सीधे हमको जो ये इमेज मिली है इन्हीं से हम कॉलम वाइज, बस ये बात आपको ध्यान रखनी है कि कॉलम लेना है, पहली जो भी है उसका पहला कॉलम, दूसरी जो भी है दूसरा कॉलम, तो सीधे ही हमको मिल जाएगी। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पर दोनों तरफ स्टैंडर्ड बेसिस ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब कुछ क्वेश्चन ये हमारे nullity और rank के ऊपर है। क्वेश्चन है देखिए, टी वी टू आर से लेके वी थ्री आर एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, डिफाइंड एज, ये इसका रूल दिया गया है। nullity टी जो है वो क्या होगी ये हमको यहाँ पे पता करना है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक शॉर्ट मेथड बता रहा हूँ, जनरल मेथड तो लेंदी होता है, वो यहाँ पर मैं अप्लाई नहीं कर रहा हूँ। करना क्या है आपको, यहाँ पे जो आपको ये रूल दिया गया है इसमें ये जो इमेज वाला पोर्शन है इसको आप जो भी इसका फर्स्ट सेकंड थर्ड पार्ट है इसको आप एक एक करके जीरो रख दीजिए यहाँ पे। उससे फिर देखिए कि ए और बी की वैल्यू क्या आती है। तो put A plus B equal to zero, A minus B equal to zero और बी इक्वल टू जीरो, हमने इनको अलग अलग जीरो रख दिया। तो इससे देखिए ये बी की वैल्यू तो हमको जीरो मिल गई। अब यहाँ पे बी की वैल्यू अगर जीरो है इसमें हम रख देते हैं तो ए की वैल्यू भी जीरो आ जाएगी। तो कुल मिला के इससे हमको A equal to B equal to zero मिल जाता है। तो ए और बी मतलब यहाँ पर ये जो भी नंबर है, मतलब ये ए और बी एलिमेंट है, इनकी हमें वैल्यू निकालनी है। अगर ये हमें जीरो मिल जाते हैं, दो या तीन जो भी हैं, जैसे ये टू डायमेंशन थे, थ्री डायमेंशन पर है, तो अगर टू डायमेंशन इधर है तो यहाँ पर ये दो नंबर मिलेंगे, थ्री डायमेंशन है तो यहाँ पर हमको तीन नंबर मिलेंगे। जैसे देखिए यहाँ पर ये थ्री डायमेंशन है तो हमको यहाँ पर ये तीन नंबर मिले हैं। तो जो भी अगर ये सारे नंबर जीरो आ जाते हैं तो इसकी nullity जो होगी वो ज़ीरो होगी। तो ये तरीका आप समझ गए होंगे, इनको आप ज़ीरो के बराबर रख के ये जो भी यहाँ पे क्वांटिटीज आई हैं ए बी, अगर टू डायमेंशन है तो दो ही आएँगी, थ्री डायमेंशन है तो तीन आएँगी। अगर इनकी वैल्यू ज़ीरो आ जाती है तो nullity ज़ीरो होगी। अब हम आते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में, वैसे केवल nullity पूछी गई है तो nullity तो आ गई, तो इसका आंसर जो है वो ज़ीरो ए पार्ट सही होगा। बट अगर हमें यहाँ पर rank भी निकालनी है तो इसके लिए देखिए इस फार्मूले को हम यूज करेंगे, ये rank nullity थ्योरम है। Rank T plus nullity T equal to dimension of V. अब डायमेंशन ऑफ वी यहाँ पर देखिए क्या है, डायमेंशन ऑफ वी मीन्स कि हमें इससे डोमेन से मतलब रखना है। यहाँ पे डोमेन और कोडोमेन दोनों ही यहाँ पर वेक्टर स्पेस होते हैं, तो यहाँ पे वी आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, मतलब इस वी से मतलब हमारा इस डोमेन से है कि इसकी डायमेंशन क्या होगी। तो अब यहाँ पर डायमेंशन ऑफ दिस यहाँ पर इसकी देखिए कि टू हो जाएगी, तो हम इस फार्मूले में जब रखेंगे तो हमको rank मिल जाएगी, rank प्लस nullity देखिए इसकी ज़ीरो है equal to dimension of V, इसकी डायमेंशन जो है वो देखिए यहाँ पर टू है, तो कुल मिला के अब rank इसकी जो है वो हमारी टू आ जाएगी। तो अब आप समझ गए होंगे कि rank कैसे निकालनी है और nullity कैसे निकालनी है। तो यहाँ पर आपने एक बात और जो देखी है उस पर ध्यान दीजिए कि अगर nullity ज़ीरो है तो rank और डायमेंशन जो है वो बराबर होगी। तो rank टी और डायमेंशन भी अगर बराबर है तो टी जो है वो वन वन ऑन टू होता है, ये आप ध्यान रखिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है। अगर nullity ज़ीरो है तो one one on two transformation होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, देखिए सेम ऐसा ही क्वेश्चन है, यहाँ पर इसकी nullity हमको निकालनी है यहाँ पर। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फिर वही काम कि हम इनको जीरो रख देंगे। रखते हैं देखिए x plus y equal to zero और y plus z equal to zero. तो इससे हमको देखिए मिलेगा y equal to minus x और इससे हमको मिल जाएगा z equal to minus y. अब z equal to minus y, तो यहाँ पे y की वैल्यू माइनस एक्स है तो ये माइनस माइनस प्लस एक्स हो जाएगा। तो कुल मिला के देखिए y को भी हमने x के टर्म में निकाल लिया, z को भी x के टर्म में निकाल लिया। अब हम जरा इसकी वैल्यू निकालते हैं। जैसे इसकी वैल्यू अगर हमने निकाली तो, तो A B equal to zero zero आ गई थी। अब यहाँ पर हम निकालते हैं एक्स वाई जेड की वैल्यू। तो x की वैल्यू तो हमने x रख दी, y की वैल्यू हमने देखिए रख दी यहाँ पर माइनस एक्स और z की वैल्यू हमने रख दी x। इसमें से x हम कॉमन ले लेते हैं तो ये वन माइनस वन वन आ गया। तो कुल मिला के आप ये समझिए कि यहाँ पर एक्स वाई जेड जीरो नहीं आए तो nullity फिलहाल जीरो नहीं होगी। बट यहाँ पे हुआ क्या है कि X को हमने, सॉरी, एक्स वाई जेड तीनों को हमने किसी एक के टर्म में इस तरीके से लिख लिया है। अगर हम इस तरीके से लिख पाते हैं तो हमारी nullity जो है वो वन होगी। यहाँ पर nullity जो है वो वन हो जाएगी। तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा यहाँ पर सही होगा। अब हमको अगर यहाँ पर rank निकालनी है तो सेम हम ऊपर वाले क्वेश्चन की तरह यहाँ पर rank निकाल सकते हैं इस फार्मूले को यूज करके। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं यहाँ पर, इसमें देखिए यहाँ पर rank और nullity दोनों निकालनी है, तो जैसा मैंने इस क्वेश्चन में निकाल के दिखाया सेम ऐसे ही आप कर सकते हैं, बट ये वाला काम nullity चेक करने वाला मैं आपको एक बार और बताता हूं। तो आप यहाँ पे इन तीनों को एक एक करके जीरो रख दीजिए। देखिए x minus y plus two z, इसको हमने जीरो रख दिया, टू एक्स प्लस वाई को यहाँ पर हमने जीरो रख दिया, और ये minus x minus two y plus two z बराबर जीरो रख दिया। इससे हमको देखिए y इक्वल टू मिल गया माइनस का टू एक्स। अब y equal to minus two x मिल गया, इसमें हम अगर रख देते हैं यहाँ पर ये, तो देखिए ये क्या हो जाएगा, माइनस का x, फिर y की जगह यहाँ माइनस टू एक्स रखेंगे तो प्लस का फोर एक्स हो जाएगा और प्लस का टू जेड बराबर जीरो। इससे हमको z इक्वल टू मिल जाएगा, देखिए यहाँ पर माइनस का थ्री बाई टू एक्स। तो z की वैल्यू देखिए x के टर्म में आ गई और y की भी x के टर्म में आ गई। अब हम इसको लिखते हैं जैसा कि यहाँ पर हमने लिखा था, x y z equal to x की जगह x रख दिया, y की जगह देखिए हमने यहाँ पर माइनस टू एक्स रख दिया और z की जगह minus three by two x रख दिया। तो यहाँ पर भी देखिए ये चीज पॉसिबल हो गई कि हमने सबको जो है वो किसी एक के टर्म में लिख लिया। तो सबको अगर हम एक के टर्म में इस तरीके से लिख सकते हैं तो यहाँ पर nullity जो है वो वन आ जाएगी। तो nullity हमारी वन आ गई। अब हम यहाँ पर rank निकालना चाहते हैं तो फार्मूला यूज कर लेंगे। rank इक्वल टू, इसकी देख लीजिए इधर क्वेश्चन यहाँ पे, rank इक्वल टू फार्मूला हमारा बन जाएगा डायमेंशन माइनस nullity. तो डायमेंशन यहाँ पर देखिए क्या होगी, इसके लिए आप यहाँ पे डायमेंशन इसकी देखेंगे हमेशा, इस बात को ध्यान रखिए, पहले वाले की डायमेंशन देखेंगे तो डायमेंशन इसकी थ्री हो जाएगी और nullity जो इसकी आई है वन हो जाएगी। यहाँ पे nullity आप समझ गए होंगे कि इसकी वन होगी, तो ये रख दिया हमने, तो इस तरीके से इसकी rank जो है वो टू आ जाएगी। तो पहले यहाँ पे देखिए rank एंड nullity कहा गया है तो टू एंड वन आंसर हो जाएगा, तो टू एंड वन यानी कि ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही होगा।
अब मैं आज के लेक्चर को यहीं पर समाप्त करता हूं। साथियों, मैंने Revision Series में ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स और उनके क्वेश्चंस को कवर करने की कोशिश की है। यदि एग्ज़ाम में इस Revision Series से आपको मदद मिलती है तो आप अवश्य ही मुझे कमेंट करके बताइए, जिससे मैं समझूंगा कि मेरा प्रयास सार्थक रहा कि नहीं। अंत में आपको प्री एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। मैं ईश्वर से प्रार्थना करूंगा कि आपकी मेहनत सार्थक हो। एक बार फिर से बेस्ट ऑफ लक। धन्यवाद।